So hello developer, welcome to my channel code for life. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इनलाइन फंक्शंस के बारे में। तो इनलाइन फंक्शंस क्या होते हैं C++ में, इनको हम लोग कैसे बना सकते हैं। तो बहुत कंफ्यूजन नहीं रखनी है इसको, लैम्डास नहीं होते हैं ये पाइथन पाइथन की तरह या हम लोग की जावास्क्रिप्ट की तरह एनोनिमस फंक्शंस नहीं होते हैं। इनलाइन फंक्शन का काम थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो चलते हैं, सबसे पहले हम लोग नॉर्मल यहाँ पे एक नई फाइल क्रिएट करेंगे जिसका नाम हम लोग रखते हैं inline dot C P P. Okay, सबसे पहले हम लोग अपना बॉयलर प्लेट code CPP लिख के यहाँ पर एंटर मारेंगे, बॉयलर प्लेट code आ जाएगा। आपको नहीं पता कैसे आता है तो यहाँ पर आपको जाना है, यूजर स्निपेट पे क्लिक करना है, CPP पे जाना है ऐसे, और उसके बाद यहाँ पे अपना आपको बॉयलर प्लेट code बना लेना है। ओके, तो चलते हैं इससे, इसके पहले हम लोग जानते हैं इनलाइन फंक्शंस क्या होते हैं। तो इनलाइन फंक्शंस को जानने के लिए सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ एक फंक्शन बनाता हूँ जो बेसिकली क्या करेगा, हमारे दो नंबर का सम करेगा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ इंट सम। ओके, सम क्या करेगा, दो नंबर लेगा यहाँ पर, int a comma int b, और मैं यहाँ से क्या रिटर्न करना चाहता हूँ, return a plus b. Okay, ये फंक्शन हमारा यहाँ से ये रिटर्न करेगा। इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ नॉर्मल नीचे आके कॉल करूँगा। तो मैं यहाँ करूँगा C out the sum equals the sum equals to, और यहाँ पर मैं इसको कॉल कर दूंगा, कॉल क्या सम, और मैं इसको वैल्यू देता हूँ यहाँ पर फोर कॉमा थ्री। तो ये फंक्शन हमें क्या रिटर्न करेगा, सम रिटर्न करेगा। और यहाँ पर मैं एक बार के लिए एंड लगा देता हूँ। ठीक है, तो अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर मैं इस लाइन को नीचे एक बार और कॉपी कर दूँ और यहाँ पर दू, दूसरी वैल्यू दे देता हूँ लाइक थ्री कॉमा नाइन, तो ये दोनों क्या करेंगे, हम लोग को सम प्रिंट करके देंगे। इसका रिजल्ट आएगा सेवन, इसका रिजल्ट आएगा टेन। ओके, एक बार को मैं चला देता हूँ। ओके, तो ये रन होगा और ये देखिए the sum is seven, the sum is ten. ठीक है, तो अब मुझे क्या समझना है यहाँ पर कि ये जो फंक्शन है, सबसे पहले ये समझते हैं कि फंक्शन पे फ्लो जाता कैसे है। तो कंपाइलर आता है भाई, कंपाइलर यहाँ पहुंचा, उसने ये लाइन प्रिंट करी, उसको एक फंक्शन कॉल मिली। तो क्या करेगा यहाँ पर, मेमोरी एड्रेस सबसे पहले स्टोर करेगा वो कंपाइलर, और उसके बाद क्या करेगा, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स बनाएगा, मतलब कि उसको यहाँ से वैल्यू पास करनी है। तो क्या करेगा, यहाँ से वैल्यू यहाँ पास करेगा, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स बनेंगे। और उसके बाद क्या करेगा, कंट्रोल प्रोग्राम का जो कंट्रोल है मतलब फ्लो है, उसको ट्रांसफर करेगा इस फंक्शन पे, इस फंक्शन पे जाएगा और फिर इस फंक्शन का code जो भी लिखा हुआ है इसके अंदर एग्जीक्यूट करेगा। और उसके बाद जो ये रिटर्न स्टेटमेंट लिखा है, तो ये जो वैल्यू यहाँ से जनरेट हो रही है रिटर्न की, उसको रजिस्टर पे स्टोर करेगा। ओके, और उसके बाद वापस से कंट्रोल के प्रोग्राम के फ्लो को इधर भेजेगा वापस से, और ये वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी जो यहाँ से रिटर्न हुई रजिस्टर से एक्सेस होके। तो भाई जो ये सिचुएशन है यहाँ से कंट्रोल इधर ट्रांसफर होने की, और उसके बीच में जो प्रोसेस है कि फॉर्मल आर्ग्यूमेंट्स वो क्रिएट करने की, तो ये बेसिकली क्या कर रही होती है, ये टाइम ले रही होती है। इसको बोलते हैं ओवरहेड सिचुएशन। यहाँ पे क्या होता है कि जो वैल्यू हमारी यहाँ से यहाँ फ्लो ट्रांसफर हो रहा है, तो इसमें कुछ टाइम लग रहा होता है। तो हम लोग इनलाइन का यूज़ तब करते हैं जब हमको पता है कि भाई ये जो हमारा फंक्शन है, ये वो जो स्विच होने में टाइम लगता है। मान लीजिए कि यहाँ से फ्लो, ये जो पूरा प्रोसेस मैंने आपको बताया, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, फॉर्मल आर्ग्यूमेंट बनने में और मेमोरी एड्रेस स्टोर होने में एक सेकंड लग जाता लगता है, लगता नहीं है बेसिकली, पर मैं मान लेते हैं कि एक सेकंड लगता है। और आपको पता है कि ये जो फंक्शन है पूरा एग्जीक्यूट हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स में, तो वहाँ पर आप लोग इनलाइन यूज़ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि स्विचिंग में टाइम आपका ज़्यादा लग रहा है और आपको वो टाइम बचाना है और आप इनलाइन यूज़ करके वो टाइम बचा सकते हैं। तो आपको उसके लिए क्या करना होता है, नॉर्मल यहाँ आना है और इनलाइन लिख देना है। तो ये फंक्शन क्या हो जाएगा, इसके बाद ये फंक्शन इनलाइन बन जाएगा। बिल्कुल एनोनिमस फंक्शन नहीं है ये, जैसा आप अगर सोच रहे हो। तो इसका काम क्या होता है कि ये inline functions क्या करते हैं कि यहाँ पे जो ये code है, जब हम लोगों ने यहाँ पे कॉल किया तो अब ये प्रोग्राम के फ्लो को यहाँ से ट्रांसफ़र नहीं करता है इधर पे, बल्कि जैसे ही कंपाइलर को ये इंस्ट्रक्शंस मिलती है तो वो ये वाले code को यहाँ पर इंसर्ट कर देता है। ओके, तो इससे क्या होता है हमारे काम को, हमारा तो हम लोग को ओवरहेड सिचुएशन यानी कि जो हमारे कंट्रोल प्रोग्राम के कंट्रोल को ट्रांसफ़र करने की बात होती है वो ख़त्म हो जाती है और हमारे प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन है वो थोड़ा सा तेज़ हो जाता है। अभी आपको यहाँ पे ये चीज़ समझ में नहीं आएगी यहाँ पे क्योंकि दो नंबर्स के सम का प्रोग्राम है नॉर्मल बेसिक सा, बट इससे जो है हमारा एग्जीक्यूशन थोड़ा सा तेज़ हो जाता है। पर हाँ, कुछ चीज़ों का ध्यान रखिएगा। मान लीजिए कि आपका जो फंक्शन है वो काफ़ी बड़ा है, उसमें मान लीजिए आपने कभी रिकर्सन यूज़ किया है उस फंक्शन में या आपने उसमें लूप चलाए हुए हैं और फंक्शन काफ़ी बड़ा है कि मतलब कि हाँ स्विचिंग में टाइम आपको ज़्यादा ही लगेगा वो फंक्शन को रन होने से, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग वहाँ पे इनलाइन का यूज़ ना करें। बेसिकली इनलाइन का यूज़ हम लोग वहाँ पे करते हैं जहाँ पे हम लोग को पता होता है कि हमारा टाइम बेसिकली कम लगेगा स्विचिंग से, ओवरहेड की सिचुएशन वहाँ पे क्रिएट ना हो, इसलिए। तो अब इसी के साथ बात कर लेते हैं कि हम लोग default arguments क्या होते हैं। तो बेसिकली default आर्ग्यूमेंट ये होते हैं हमारे, जो जैसे कि हमने यहाँ पर दो वैल्यू लिखी हुई है, तो यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि ये जो वैल्यू है बी की, अगर यूज़र ना भी दे, अगर मैं मान लीजिए अभी यहाँ पर ये वैल्यू नहीं देता हूँ, एक वैल्यू देता हूँ बस फोर, तो क्या होगा, ये हमें एरर देगा कि जितने आर्ग्यूमेंट उतने नहीं मिल रहे। तो हम लोग क्या करते हैं कि बाय डिफॉल्ट एक वैल्यू दे देते हैं, यानी बी इक्वल्स टू ऐसे करके मैंने फोर यहाँ लिख दिया। तो अब अगर यहाँ से एक भी ये वैल्यू देगा तो भी ये अपने आप इसको एग्जीक्यूट कर देगा। तो मैं अगर इसको चला के देखूँ तो आउटपुट में देखिए आपको यहाँ पर एट और यहाँ पर टेन मिल जाएगा। अगर मैंने वैल्यू दी है तो उसने सेवन ले लिया, यानी सेवन और थ्री कर दिया, और मैंने नहीं दिया तो उसने बाय डिफॉल्ट फोर ले लिया। इसको बोला जाता है default argument. तो वैसे ही यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट होता है constant argument. तो constant argument क्या होता है कि उसके लिए हम लोग यहाँ नॉर्मल क्या करते हैं कि इसको यहाँ पर कॉन्स्ट बनाते हैं। ओके, तो मैं यहाँ से ये वैल्यू असाइनमेंट हटा देता हूँ। ओके, तो आप समझ लीजिए कि मान लीजिए आपने यहाँ पर एक वैल्यू आई आपके पास बी में। ओके, तो अब मैं यहाँ पर एक वैल्यू और पास कर देता हूँ फाइव। ठीक है, तो अब मैं क्या चाहता हूँ कि मान लीजिए कि मैं कहीं code में गलती से बी की वैल्यू नीचे रिप्लेस ना कर दूँ, कोई और वैल्यू ना डाल दूँ वहाँ पर, तो वो क्या करता है यहाँ पर, तो हम लोग इसको कांस्टेंट बना लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि ये जो बी की वैल्यू एक बार हम लोग को आ गई वही बनी रहेगी और उसको हम लोग मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। तो ये होता है constant argument, फॉर्मल कॉल, तो ये होता है constant argument, default argument और inline functions. तो इस वीडियो में हमने इन तीनों टॉपिक्स के ऊपर, इन तीनों टॉपिक्स को कवर किया। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो जाके इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।